Hello everyone, welcome to viral education class nine and ten Hindi. तो इस वीडियो में क्लास टेन के संगतकार चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस कविता में कवि ने गायन के मुख्य गायक का साथ देने वाले संगीतकार की महानता का स्पष्ट किया है। कवि कहते हैं कि मुख्य गायक के गंभीर आवाज का साथ संगतकार अपनी कमजोर किंतु मधुर आवाज से देता है। अधिकांशतः ये मुख्य गायक का छोटा भाई, चेला या कोई रिश्तेदार होता है, जो कि शुरू से ही उसके साथ आवाज मिलाता रहता है। जब मुख्य गायक गायन करते हुए सुरों की मोहक दुनिया में खो जाता है, उसी में रम जाता है, तब संगतकार अपनी अस्थाई इस प्रकार गाकर समा बांधे रखता है जैसे वह कोई छूटा हुआ सामान संजो कर रख रहे हैं। वह अपनी टेक से गायक को उन दिनों की याद दिलाते हैं जब उसने सीखना शुरू किया था। कवि कहते हैं कि बहुत ही ऊंची आवाज में जब मुख्य गायक का स्वर उखड़ने लगता है और गला बैठने लगता है, तब संगतकार अपनी कोमल आवाज का सहारा देकर उसे इस अवस्था से उबारने का प्रयास करते हैं। वह मुख्य गायक को हिम्मत देता है कि वह इस गायन जैसे अनुष्ठ में अकेला नहीं है। वह पुनः उन पंक्ति को गाकर मुख्य गायक के बुझते हुए स्वर को सहयोग प्रदान करते हैं। इस समय उसके आवाज में एक झिझक से भी होती है कि कहीं उसका स्वर मुख्य गायक के स्वर से ऊपर ना पहुंच जाए। ऐसा करने का मतलब यह नहीं है कि उनके आवाज़ में कमजोरी है, बल्कि वह आवाज़ नीची रखकर मुख्य गायक को सम्मान देना चाहते हैं। इसे कवि ने महानता बताया है। तो यही था संगतकार चैप्टर। तो इसी तरह से आप लोग को animated वीडियो के माध्यम से सारे चैप्टर और सारे सब्जेक्ट को अच्छी तरह से पढ़ाया जा रहा है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन लोग का भी हेल्प हो सके। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.